जिनकी राजदानी लख नोती में थी अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को अमर कोट में हुआ था रविद रनाथ टैगोर तुवारा रचित जन्गन मन को रास्टगान के रूप में 14 जन्बर 1950 को अपनाया गया रविद नाथ टैगोर दुवारा रचित जन्गन मन को रास्टगान के रूप में 14 जन्बर 1950 को अपनाया गया रास्टगान सरपर्थम 27 दिसंबर 1901 को भारतिय राश्टिय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया राष्टिगान सरपर्थम 18. दिसंबर 1911 को भारती राष्टिय कांग्णेस के कलकॉत्टा अधिवेशन में गाया गया भारती राष्टे कांग्रेस के पर्थम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तयव जी थे जो कांग्रेस के तीसरे अधिवेशन 1887 में अध्यक्ष बनाए गए थे महरोली दिली में इस्थित लोह अस्थम्ब को चंदर गुप्त दुईतिये ने बनवाया था महरोली में इस्थित लोह अस्थम्ब को चंदर गुप्त दुईतिये ने बनवाया था बर्नी हाल जंबू कस्मीर के पीर पंजाल में इस्थित धर रहा है संबिदान के भाग नौ में पंचायतों का उलेख है संबिदान के भाग नौ में पंचायतों का उलेख है काकोरी कांड में स्वतंतरता सेनानी राम परसाद बिस्मिल को गौरफपूर जेल में फांसी दी गए थी काकोरी कांड में स्वतंतरता सेनानी राम परसाद बिस्मिल को गौरफपूर जेल में फांसी दी गए थी खड़ीव की फसल दच्छनी पस्चमी मानसून के प्रारम में बोई जाती है किस राज में राष्टपती सासन तब लागू किया जाता है किसी राज में राष्टपती सासन तब लागू किया जाता है जब राज का सासन संबिधान के उसार ना चलाया जास गए